Subscribe करें ग्लोबल चक्र न्यूज़ चैनल को और लेटेस्ट न्यूज अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन जरूर दबाएँ।
लोग आज जो है आज़ाद मैदान में धरना प्रदर्शन पे बैठे हम बात करना चाहेंगे इनके अध्यक्ष जो है अप्पा साहेब सर से। सर, क्या कहना चाहेंगे, किस वजह से जो है आप लोगों ने इतने बड़े पैमाने पे यहाँ पे धरना प्रदर्शन किया?
महाराष्ट्र में आदिवासी में जो पंचेचालीस जाति आती है फोर्टी फाइव, उसमें से पारधी एक आदिवासी जमात है। पारधी समाज आदिवासी में होके भी आज तक इस समाज को शासकीय कोई भी योजनाएँ नहीं मिलती। जो आदिवासियों का बजट होता है, एक महाराष्ट्र स्टेट ऐसा स्टेट है कि इधर आदिवासियों का बजट ये स्वतंत्र बजट होता है, अलग से बजट होता है। वो बजट में 45 आदिवासी कम्युनिटी आती है महाराष्ट्र से। उस 45 कम्युनिटी में से 38 नंबर पे हमारी पारधी आदिवासी जमात है। हमारे पारधी जमात को उस बजट में से स्वतंत्र कुछ प्रोविजन हमारे लिए की जाए, ऐसी हम मांग कर रहे हैं। आघाड़ी सरकार जो थी congress राष्ट्रवादी की, उन्होंने हमारे लिए पारधी पैकेज, स्वतंत्र पारधी पैकेज दिया था। उसमें से पारधियों के लिए खास योजनाएँ बनाई गई थी। उस योजना के आधार से पारधी समाज को घरकुल, खेती और कुछ पारधी समाज को योजना दी गई थी। लेकिन ये जो अभी congress अपने bjp राष्ट्रवादी का जो सरकार है युति का, ये साढ़े चार साल में हमारे पारधी समाज को कुछ नहीं मिल रहा है। हमारे समाज के लोगों को घरकुल नहीं है, गांव में उनको रहने नहीं दिया जाता, गांव से वो विस्थापित होकर बम्बई में आके पड़े हैं। गांव मुंबई अगर तुमको स्वच्छ चाहिए, सुंदर चाहिए, तो पहले ये 55, आ, उड्डान पुल जो है, पुल के नीचे जो पारधी रहते हैं उनको घर देना चाहिए, उनका पुनर्वसन करना चाहिए, तभी तुम्हारी मुंबई स्वच्छ हो सकती है। फुटपाथ पे रह रहे पारधी उनको घरकुल देना चाहिए। और जो इधर आके छोटा मोटा व्यवसाय कर रहे हैं, उद्योग कर रहे हैं, जो फूल बेच रहे हैं, उनको उनका लाइसेंस देना चाहिए बीएमसी ने। जो फुग्गे बेच रहे हैं महाराष्ट्र अपने सिग्नल पे जो, आ, नींबू मिर्ची बेच रहे हैं शनिवार के दिन, और जो छोटे मोटे उद्योग जो महारा मुंबई में हम कर रहे हैं, मुंबई, पुणे और नाग-, नागपुर जैसे बड़े शहरों में जो पारधी समाज आके पड़ा है, हजारों के तादाद में पारधी समाज आज मुंबई में आके पड़ा है, लेकिन उनको ना झोपड़पट्टी में जगह है, ना किधर उनको मकान मिल रहा है, ना कोई एसआरए में उनको कुछ मिल रहा है। बाहर के राज्य से लोग आ रहे हैं इधर महाराष्ट्र में, उनको मकान मिल रहा है, लेकिन पारधी समाज के लिए कोई मकान नहीं, कोई उनको सुविधा नहीं, कोई राशन कार्ड नहीं, उनको कोई गवर्नमेंट की फैसिलिटी इसलिए नहीं मिल रही कि उनके पास कोई सरकारी, आ, दाखला नहीं है।
सर, आप लोग इतने यहीं के हैं, यहीं पे आप लोग 70 साल से जिस तरह से आप लोग आंदोलन भी कर रहे हैं, काफ़ी मुद्दे हैं, गवर्नमेंट भी है, उनके साथ जिस तरह से modi सरकार ने बोला है कि 2011 तक का जो भी रहेगा हम उनको हर गरीब को घर देंगे, तो वो उसमें आप क्यों नहीं सेट हो सकते?
ये सब बोलने की बातें हैं। अभी आपको मैं बता रहा हूँ कि रायगढ़ जिले में हमारे पारधी समाज के 30-35 मकान थे, वो 35 साल से उधर रहते थे।
लेकिन वो जब जेएनपीटी का उधर प्रोजेक्ट आ गया तो उधर के लोगों ने उसको अपोज किया, तो उधर मजदूर नहीं मिल रहे थे, तो इसलिए सोलापुर जिले से, उस्मानाबाद जिले से हमारे पारधी लोग उधर आके बसे। उन्होंने उधर वो प्रोजेक्ट में काम किया, उनको रहने के लिए उधर जगह दी, वो लोग उधर ही रह गए। तीस पैंतीस साल हो गए, अभी उधर आके एमएमआरडीए ने उनको पूरा एक्शन ले लिया, पूरा उनके मकान तोड़ दिए, रास्ते पे रह रहे, रास्ते पे खा रहे, पुलिस लोग उनको रास्ते पे खाना नहीं पकाने देती। उनके उरन में जो अब रह रहे सब लोग हमारे, उनको रास्ते पे भी नहीं रहने देती। वो लोग फुटपाथ के बाजू में खाना पका रहे तो उनका खाना फेंक देती है, उनके बर्तन लेके उठा देते हैं, उनके जो कुछ कागज उनके पास है, जो उनका प्रूफ है, वो प्रूफ भी मिटाने का काम पुलिस ने किया है।
सर, जिस तरह से देखा, जिस तरह से देखा जाता है कि जो गरीब, अगर आप बात कर रहे हैं, मोदी जी अभी पूरे सत्ते में हैं, सबका साथ सबका विकास और सबका विश्वास का उनका इस बार का जो नारा है, यानी वो ना कहीं भी उस बात पे सटीक नहीं उतर रहे हैं, आपका ये कहना है?
नहीं, कुछ हम लोगों को कुछ मिले तो हमारा विश्वास है सरकार पे बैठ सकता है ना। सबका साथ सबका विकास, ये तो ठीक बात है, बोलने के लिए ठीक है, लेकिन प्रैक्टिकल में कुछ नहीं हो रहा है ना। प्रैक्टिकल में अगर सबका साथ चाहिए अभी तो जो सबसे नीचे की जमात है, पारधी जमात महाराष्ट्र में आज सबसे नीचे की जमात है। मैं तो बोलता कि हमारे दलित भाई साहब वो वो भी जरा ऊंचे स्तर पे आ गए हैं। आदिवासियों में फोर्टी फाइव जमात है, उसमें भी बाकी जमातें थोड़ी ऊंचे स्तर पे आ गई, लेकिन सामाजिक स्तर जो आज पारधी समाज का महाराष्ट्र में है वो सबसे नीचे है। जब तक ये नीचे के लोगों को साथ नहीं लेते तब तक सबका विकास नहीं हो सकता। जब पारधियों का विकास होगा तभी मैं मानूंगा कि सबका विकास हो गया।
सर, अगर आपकी ये मोर्चा सफल नहीं होती है तो अगला स्टेप आपकी क्या होगी?
हम वैसे भी महाराष्ट्र में अल्पसंख्यक गिने जाते हैं। हमारी समाज जो है वो किधर भी एक खट्टा नहीं रहते, एक ठीक एक जगह पर नहीं टिकते, क्योंकि उनको गांव में रहने नहीं दिया जाता, इधर से उधर भटकते रहते हैं, भटकती जमात है। तो हम कम भी ताकत में होंगे तो भी हमारी जो ताकत है वो हम पूरे महाराष्ट्र में लगा देंगे। आज बत्तीस जिले में हमारी संगठन चल रही है, काम कर रही है, सब अच्छे अच्छे कार्यकर्ता नौजवान सब हमारे संगठन में है। अगर हमारी सत्तर साल में एक दो पीढ़ी हमारी बर्बाद हो गई, अगली पीढ़ी के लिए कुछ अच्छे दिन आना चाहिए, हमारे लिए अच्छे दिन आना चाहिए, हमारा विकास होना चाहिए, तभी हम सबको साथ भी दे सकते हैं। तो अगर हमारी ये समस्या अगर नहीं छूट गई ये आज के आंदोलन के बाद बाद भी, तो हम पूरे महाराष्ट्र में चक्का जाम कर देंगे, आंदोलन करेंगे, हम हर प्रकार के आंदोलन करेंगे। हम जेल भरो आंदोलन कर सकते हैं, हम रेल रोको आंदोलन कर सकते हैं, रास्ता रोको आंदोलन कर सकते हैं, हम सर सब जगह के आंदोलन तालुका और जिला पातड़ी पे हम सब महाराष्ट्र में आंदोलन करेंगे।
Thank you sir. ये थे अप्पा साहब, जिनका साफ कहना है कि अगर उनकी मांगे पूरी नहीं होती है तो वो सड़क पर आकर के आंदोलन करेंगे। कैमरामैन बबलू के साथ संध्या श्रीवास्तव, ग्लोबल चक्र न्यूज़, मुंबई।
Subscribe करें ग्लोबल चक्र न्यूज़ चैनल को और लेटेस्ट न्यूज अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन जरूर दबाएं।